कहते हैं कि उम्मीद पर दुनिया कायम है। हम उम्मीद लगाकर रखते हैं कि सब कुछ अच्छा होगा, एक ना एक दिन वो सारी चीजें सही होगी जो गलत हुआ है। और आज लगता है वही उम्मीद इस देश के 20 करोड़ से ज्यादा मुसलमान और अल्पसंख्यक दलित, जिन लोगों के घर पर बुलडोजर चला है, उन तमाम लोगों के लिए एक बहुत ही बेहतरीन निर्णय लिया गया है, एक बहुत ही बेहतरीन टिप्पणी की गई है। मोदी और योगी के फैसले पर सुप्रीम कोर्ट का सुप्रीम वॉर हुआ है। सबसे पहले मैं सुप्रीम कोर्ट के इस टिप्पणी को लेकर सैल्यूट करना चाहूंगी कि सुप्रीम कोर्ट ने जो बातें कही है वो 110% सही कही है। जो बात आज सुप्रीम कोर्ट में बोली गई है उस बात को मैं तहे दिल से सलाम करना चाहूंगी, शुक्रिया अदा करना चाहूंगी। और उन तमाम लोगों के साथ जो अन्याय हुआ है उन अन्याय पर उन लोगों के लिए थोड़ा सा मरहम का काम सुप्रीम कोर्ट की ये टिप्पणी करते हुए नजर आ रही है। हालांकि अभी फैसला नहीं आया है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में जो योगी मोदी का बुलडोज़र है, आप सभी को पता है कि किस तरीके से कॉलर ऊंचा कर कर बुलडोज़र की राजनीति ये लोग करते हुए नजर आए हैं। ना मोदी जी ने अपने तमाम डबल इंजन वाली सरकार को इस पर फटकार लगाते हुए नजर आए, ना ही रोका। जब जब जहां जहां पर बुलडोज़र से घर गिराने की कोशिश की गई, वहां पर उस फैसले को वो वाहवाही करते हुए, सलाम करते हुए इस बात को कहते हुए नजर आए कि योगी जी का बुलडोज़र काफ़ी प्रसिद्ध है, काफ़ी प्रचलित है। bjp के कई मुख्यमंत्री भी इसी प्रथा को चलाने लगे, इसी चीज़ को जो है लेकर आगे बढ़ने लगे। लेकिन अंत भला तो सब भला। और अब बुलडोज़र को लेकर सुप्रीम कोर्ट में फिर से सुनवाई चली। पहले भी फटकार लग चुकी है दोस्तों, लेकिन इस बार जो फटकार लगाई है, जो बातें कही है, उस बात में सुप्रीम कोर्ट ने ये दिखा दिया कि वो अभी भी अन्याय नहीं होने देंगे। अभी भी सुप्रीम कोर्ट के जज हैं जो इस तरीके के अत्याचार को रोकने की हिम्मत रखते हैं, टिप्पणियां करने जानते हैं। दरअसल दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट में बुलडोज़र को लेकर ये आज कहा गया कि बुलडोज़र जो है जस्टिस देश के कानून को ध्वस्त करने की तरह है। बुलडोज़र जस्टिस देश के कानून को ध्वस्त करने की तरह है। सुप्रीम कोर्ट की ये सख्त टिप्पणी है दोस्तों। सुप्रीम कोर्ट ने आज एक बार फिर से बुलडोज़र पर कड़ी टिप्पणी करते हुए ये तमाम बातें कही। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सरकारी अधिकारियों का ऐसा करना देश के कानून को ध्वस्त करने जैसा हो गया है।
शीर्ष अदालत ने साफ कहा है कि अपराध में शामिल होना किसी की संपत्ति को ढाने का आधार नहीं हो सकता है। इससे पहले 2 सितंबर को भी सुप्रीम कोर्ट ने इसी तरीके की टिप्पणी की थी दोस्तों, और मनमाने ढंग से बुलडोजर एक्शन को रोकने के लिए दिशा निर्देश बनाने की बात भी कही थी। आरोपियों के खिलाफ बुलडोजर एक्शन की शुरुआत सबसे पहले आपको पता है यूपी के योगी आदित्यनाथ सरकार की तरफ से की गई थी, योगी बाबा की तरफ से की गई थी। उसके बाद मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात जैसे कुछ बाकी राज्य उसी राह पर निकल चुके। जैसा कि मैंने आपको पहले ही कहा था कि भाजपा शासित राज्यों में बुलडोज़र से घर ढाने के जो पागलपन है वो लगातार देखने सुनने को मिला। आरोपी है, नाम अभी शामिल हुआ है, बुलडोज़र से घर ढा दिया। बस नाम देख करके ऐसी कार्रवाई, ऐसी तत्काल कार्रवाई ये भाजपा शासन में ही देखने सुनने को मिला। आपको बता दें दोस्तों कि ये मामला जो था, पूरा मामला ये गुजरात से निकलकर सामने आया था, जहां पर सुप्रीम कोर्ट में इस पूरे मामले पर आ, सुनवाई करने के लिए जो है एक याचिका दाखिल की गई थी। कहा जा रहा है कि गुजरात के एक परिवार ने इस पूरे मामले पर एफआईआर दर्ज किया था, जिन्होंने अपने घर पर बुलडोज़र कार्रवाई की धमकी के खिलाफ याचिका दायर की थी। जस्टिस ऋषिकेश रॉय, जस्टिस सुधांशु धूलिया और एच वी एन भट्टी की बेंच ने इस मामले की सुनवाई करते हुए कहा कि एक सदस्य के द्वारा कथित अपराध के लिए पूरे परिवार के घर को नहीं गिराया जा सकता है, पूरे परिवार को दंडित नहीं किया जा सकता है। बेंच ने आगे ये भी कहा कि इस तरीके की तोड़फोड़ की धमकियों से बेखबर हम नहीं रह सकते हैं। देश में ऐसी कल्पना भी नहीं की जा सकती है जहां कानून सर्वे परे है। बेंच ने आगे ये भी कहा कि ऐसी कार्रवाइयों से देश के कानून पर बुलडोजर चलाने जैसा माना जा सकता है। बेंच का आगे ये भी कहना था कि एक देश में जहां राज्य के कार्य कानून के नियमों से बंधे हुए हैं, वहां परिवार के एक सदस्य द्वारा अपराध करने पर किसी भी पूरे परिवार को, भरे पूरे परिवार और उनके सदस्य को कानूनी रूप से बने घर के खिलाफ कार्रवाई नहीं की जा सकती है। बेंच ने कहा कि अपराध कथित संलिप्तता संपत्ति को ध्वस्त करने का आधार नहीं हो सकता है। इसके अलावा कथित अपराध साबित होना भी ज़रूरी है। एक देश ऐसे जहां राज्य के एक्शन कानून के नियमों से हम बंधे हुए हैं, वहां परिवार के एक सदस्य के अपराध के लिए परिवार के अन्य सदस्यों को या उनके कानूनी रूप से बने घर के खिलाफ कार्रवाई नहीं की जा सकती। अदालत इस तरीके की तोड़फोड़ की धमकियों से बेखबर नहीं रह सकता है, नहीं तो ऐसी कार्रवाई देश के कानून पर बुलडोज़र चलने जैसी होगी। ये बात सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस के जरिए कही गई। याचिकाकर्ता की ओर से वरिष्ठ वकील इकबाल सैयद ने बेंच को बताया कि परिवार पिछले दो दशकों से जिस घर में रह रहा है उसके निर्माण में कोई गैर कानूनी की बात नहीं है। उन्होंने 2004 में ग्राम पंचायत की तरफ से पारित उस प्रस्ताव का भी हवाला दिया जिसमें आवासीय घर बनाने की अनुमति दी गई थी। दरअसल परिवार के एक सदस्य के खिलाफ आपराधिक मामला दर्ज होने के बाद नगर पालिका ने घर गिराने की उस परिवार को गुजरात में रह रहे धमकी दी थी। और याचिकाकर्ता का आरोप है कि कानून को अपराध के आरोपी व्यक्ति के खिलाफ अपना काम करना चाहिए, जिसके खिलाफ अपराध तय किया गया है उसके खिलाफ जो है आप अपराध तय कीजिए। आप पूरे परिवार के सदस्यों को क्यों इस पूरे पचड़े में घसीट रहे हैं? लेकिन पूरे परिवार को दंडित जो है दोस्तों नहीं किया जा सकता। और जाहिर सी बात है, मैं हमेशा आपको कहते हुए नजर आई हूँ कि अगर अपराधी अपने अपराध किया तो उसको आप सजा दीजिए। पांच उंगली एक तरीके से नहीं हो सकता ना, कोई अपराधी है तो उसको कानून बना हुआ है, इस देश का लॉ है, सिस्टम है, वो कर सकता है, वो जो भी सज़ा होगा वो भुगतेगा। लेकिन आप किसी के घर को तोड़कर जो पूरी ज़िंदगी की कमाई है, अब इन लोगों की तरह तो करोड़ों रुपए तो है नहीं, बंगलों में रह तो नहीं रहे, महलों में तो नहीं रह रहे हैं, वो बेचारे अपनी पूरी गाड़ी कमाई को एक घर बनाने में लगा देते हैं। मेहनत, मजदूरी, मशक्क़त क्या होता है शायद इन लोगों को पता नहीं है। तभी तो किसी के घर ढाने पर जश्न मनाया जाता है, स्टूडियो में नाच होता है। खून पसीने मेहनत की कमाई क्या होती है शायद इन्हें नहीं पता है। तभी इस तरीके की हरकत इन लोगों के ज़रिए की जाती है कि किसी का घर टूट रहा है तो ये नाचते हैं, बुलडोज़र पर चढ़कर रिपोर्टिंग करते हैं। लेकिन अफसोस की बात, जब खुद का घर ढाया जाएगा तब इन्हें पता चलेगा कि खुद का घर ढहना कैसा होता है। उस परिवार को पता चलेगा कि भाई गलती किसकी और सज़ा किसे मिल रहा है। और अक्सर इस कानून को लेकर bjp में बहुत शान शौकत से बताने की कोशिश की जाती है कि हमने जो किया सही किया है, और इसका विपक्ष ने विरोध भी किया है। अखिलेश यादव लगातार योगी आदित्यनाथ के बुलडोज़र कार्रवाई पर जमकर बरसते हुए नजर आते हैं, लेकिन फिर भी इनकी बुलडोज़र वाली जो राजनीति है उसको वो कहते हैं कि बुलडोज़र चलाने के लिए जिगरा चाहिए। वाकई जिगरा चाहिए, क्योंकि आम इंसान नहीं कर सकता ऐसा काम, पत्थर दिल नहीं हो सकते आम इंसान। किसी का घर ढह रहा है और हम हा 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 करके नहीं हंस सकते, नहीं आपको हा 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 करके खबर बता सकते हैं कि देखिए किसी का घर गिर रहा है, किसी के परिवार के लोग सदस्य तड़प रहे हैं, तरस रहे हैं, रो रहे हैं, गिड़गिड़ा रहे हैं, मिन्नतें कर रहे हैं। ये मैं बता सकती हूँ, ये नहीं बता सकती कि कोई तड़प रहा है, रो रहा है तो मैं ठहाके लगा कर आपको दिखाना शुरू कर दूं कि देखिए न्याय हुआ है, इंसाफ मिला है। नहीं होगा, क्योंकि एक आम इंसान इस तरीके की हरकतों में अपने आप को साझेदारी नहीं पाएगा। बुलडोज़र से किसी का घर गिरा देना, ये इंसाफ की लकीर, इंसाफ का जो तराजू है वो नहीं कह सकता कि ये बुलडोज़र से घर गिरा कर आप किसी को न्याय दिलवा रहे हैं। जिसने गलती किया है उसको न्याय, जिन लोगों को न्याय दिलवाना है उसको सज़ा दिलवाइए, कानून बना हुआ है। लेकिन इस तरीके से किसी का घर ढाकर न्याय नहीं हो सकती है दोस्तों। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।